कॉंग्रिस के वरिष्ट नीता और पुर्व मुख मंत्री दिगविजे सिंग ने आयोध्या में बन रहे भावे श्री राम मंदिर को लेकर एक नया बिवाद खड़ा कर दिया है। रामलला की मूर्ती को आखिर क्यों बदला गया। अब इन सारे सवालों का जबाब मिल चुका है जो कि आज हम आपको बताने वाले हैं। बदाएदे ट्रस्ट पदरदिकारियों ने कहा कि मूर्ती के बारे में निन्य संक्राचार विजयेंद्र स्वरस्वती और अने संतों ने प्रामर्ष से लिया जाएगा। ट्रस्ट के कारले प्रभारी प्रकाज गुप्ता ने बताया ट्रस्ट का जो भी निन्य होगा उसे उचित समय पर शार्व जनी किया जाएगा। चैनित प्रतिमा को गर्भग्री में अस्थापित किया जाएगा और 22 जन्बरी को पीम नरेंद्र मोधी की उपस्तित में एक समारोग में उसकी प्रान परतिस्ठा की जाएगी। मंदिर के निर्मान का पहला चरण अब पूरा हो गया है। गौर्टलबी की साल 1949 से श्रधालू रामलला की प्रतिमा वाले अस्थाइ मंदिर में पूजा अर्चना करते रहे हैं। अब राम मंदिर ट्रस्ट के अधिकारियों का कहना है कि पुरानी चल मूर्थी को उस्सव के अपसरों के लिए परिशन में रखा जाएगा। मालुम हो कि तीन मूर्थीकारों ने अलग-अलग पत्रों पर अलग-अलग काम करके भगवान की मूर्थिया बनाई हैं। उनमें से दो के लिए पत्थर करनटक से आया था और तीसरा मूर्थी राधिस्थान से लाई गई चटान से बनाई जा रही थी। मूर्थियों की नकासी जैपूर के मूर्थिकार सत्य नरायन पांडे और करनटक के गनेजबट और अरुन योगी राज ने की थी। दर्शल यदि पुरप्पा ने सोंबार को सोसल मीडिया पर लिखा था मैसूर की मुर्थिकार अरुन योगी राज द्वारा बनाए गई भगवान राम की मूर्थी को अयोध्या के भव श्री राम मंदिर में स्थापना के लिए चुना गया है जिससे राज के सभी राम भक्त की सराना की थी वहीं आयोध्या में सतर एकर में बन रहे राम मंदिर परिशन में तेरा और मंदिर बनाये जाएंगे जिहां इन में भगवान शुर्य, भगवान सिव, माता, भगवती, गनपती, हनुमान जी के अलाबा अन्यपुर्णा देवी के मंदिर होंगी इन मंदिरो का निर्मान परकोटे का काम पूरा होने के बाद शुरू होगा, परकोटे के बहार साथ अन्य मंदिर बनने हैं, इसमें रिसी वाल में की वशिष्ट, विश्वा, मीत्र, अक्षक्तिय, सब्री, निशाद, राज और अहल्या का मंदिर होगा, इन मंदिरों का निर्मान दोह का निर्मान परकोटे